दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का अपना चैनल indhinditech में। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं whatsapp media visibility के बारे में। जो लोग whatsapp media visibility features को जानते होंगे वो लोग इसका रेगुलर इस्तेमाल करते होंगे और उनको पता होगा कि इसमें जो है किस तरह के बेनिफिट होते हैं। लेकिन जो लोग नहीं जानते whatsapp media visibility क्या है, किस तरह से यह फीचर्स इस्तेमाल करना है, किस तरह से ये फ़ायदेमंद होते हैं, उनको जो है इस वीडियो में पूरे डिटेल के साथ हम समझाकर बताने वाले हैं। तो आप इस वीडियो के अंत तक बने रहिए, पूरे डिटेल के साथ हम आपको बताएंगे कि whatsapp media visibility क्या है, इसका क्या फ़ायदा है और इसका इस्तेमाल आप कैसे कर सकते हैं। दोस्तों यदि आप whatsapp इस्तेमाल करते हैं और यहाँ पर आप जो है दो तीन ग्रुप के साथ ज्वाइन होकर रखते हो तो आप लोगों को पता होगा कि उसमें जो है ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर फ़ोटो भेजे जाते हैं, वीडियो वगैरह भेजे जाते हैं, या फिर आप जो है किसी से चैट करते हो तो चैट में होता है ना कि मतलब फ़ोटो भेजा जाता है या फिर वीडियो वगैरह जो मीडिया फाइल होता है वो भेजा जाता है। फिर आप लोगों को यह भी पता होगा कि उसे देखने के लिए डाउनलोड पर यदि आप क्लिक करते हैं, जैसे अभी हम आपको बता देते हैं, एक यहाँ पर एक मीडिया जो है दूसरे डिवाइस से हम सेंड करते हैं, कोई एक फ़ोटो जो है दूसरे डिवाइस से सेंड करके हम बताते हैं। तो देखिए दोस्तों, हम एक दूसरे डिवाइस से जो है यहाँ पर एक इमेज जो है इस चैट में भेजे हैं, तो यहाँ पर इसे डाउनलोड करते हैं हम लोग, जो कि आप लोगों को पता होगा कि यहाँ पर डाउनलोड पर क्लिक करते हैं इसे देखने के लिए कि आखिर जो है यह वीडियो क्या है और यह फोटो क्या है। तो इसके बाद होता क्या है कि यह जो फोटो होते हैं या फिर वीडियो होते हैं वो हमारे gallery में डायरेक्ट सेव हो जाता है। लेकिन दोस्तों whatsapp media visibility से क्या होगा कि यदि आप वहां पर नो कर दोगे ना तो ये आपके gallery में सेव नहीं होगा, ये आपके चैट तक ही रहेगा। चाहे आप ग्रुप में जाकर ऐसा करते हो या फिर कोई पर्सनली चैट में आप ऐसा करते हो, तो ये जो है चैट में ही रहेगा, आपके gallery में ये सेव नहीं होगा। इसे आप कैसे इनेबल और डिसेबल कर सकते हैं इसके बारे में बता देते हैं। देखिए यहाँ पर जो है चैट वाले ऑप्शंस पर क्लिक करना है, जो कि आप अगर कोई ग्रुप से ज्वाइन हो तो ग्रुप में भी आपको इसी प्रकार से क्लिक करना होगा। ऊपर में यहाँ पर क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शंस मिलेगा media visibility का, ठीक है ना। disappearing message का एक फीचर्स आया है नया वाला, इस पर हम एक डिटेल में वीडियो बना चुके हैं। वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सबसे ऊपर है, आप उस पर क्लिक करके देख सकते हैं यदि नहीं देखे होंगे। और इस फीचर्स को आप यदि नहीं जानते होंगे तो आप उस वीडियो को देख लीजिएगा। इसमें होता क्या है कि सात दिन बाद ऑटोमेटिक जो है चैट से मैसेज डिलीट हो जाता है। तो पूरे डिटेल के साथ समझाकर हम एक वीडियो बना चुके हैं, आप लोग वीडियो जरूर देखिएगा। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, media visibility का आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है।
इस पर क्लिक करोगे तो बाय डिफ़ॉल्ट ये यस पर क्लिक होता है और यहाँ पर आपको दो ऑप्शंस मिलता है, यस और नो, ठीक है ना। तो बाय डिफ़ॉल्ट पर अगर आप छोड़ देते हो तो ये जो है यस हो जाता है। यस का मतलब है कि आप जो भी फोटो या फिर मीडिया डाउनलोड करोगे वो आपके गैलरी में शो होगा, गैलरी में सेव होगा, ठीक है ना। और नो पर यदि आप क्लिक कर देते हो तो ये जो, जो भी मीडिया होता है ना वो आपके चैट तक ही रहता है। जैसे कोई फोटो भेजा जाता है ना, तो फोटो भेजा जाता है तो आपके चैट तक ही रहता है। आप उसे यदि डाउनलोड करते हो ना तो ये जो डाउनलोड होता है वो आपके गैलरी में नहीं बताया जाएगा, गैलरी में ये सेव नहीं होगा, आपके चैट तक ही होता है। जो कि आप यदि ग्रुप में media visibility को नो करते हो तो ग्रुप में जो भी यहाँ पर फोटो हो गया, वीडियो हो गया, जो भी भेजा जाता है ना तो आप उसे देख सकते हो और देखने के बाद वो आपके गैलरी में सेव नहीं होगा। जब आप नो कर दोगे तो वो गैलरी में सेव नहीं होगा, आपके चैट तक ही रहेंगे। और यदि आप बाय डिफ़ॉल्ट यस करते हो या फिर आप जो है यस पर क्लिक कर देते हो तो वैसे स्थिति में दोस्तों ये आपके गैलरी में सेव हो जाता है और गैलरी में सेव होने के बाद आप लोग बाद में जो है इसे अपने गैलरी में देख सकते हो। तो ज़्यादातर दोस्तों इस फीचर्स का इस्तेमाल आप ग्रुप वगैरह में कर सकते हो या फिर जिस चैट से आपको ज़्यादा फोटो या फिर वीडियोस वगैरह भेजा जाता है और डायरेक्ट आपके गैलरी में सेव हो जाता है जिससे आप परेशान हो जाते हैं, तो वैसे स्थिति में आप जो है इस फीचर्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा बेनिफिट दिलाएगा आपको यह फीचर्स, ठीक है ना। तो इस वीडियो में हमने आपको whatsapp media visibility के बारे में बता दिया है, इसे ऑन ऑफ करने का तरीका भी बता दिया है। एक बार फिर से मैं बता दूं, यहाँ पर चैट वाले ऑप्शंस पर क्लिक कीजिएगा, ऊपर में क्लिक कीजिएगा और आपको यहाँ पर media visibility का एक ऑप्शंस मिलेगा, इस पर क्लिक कीजिएगा। यहाँ पर बाय डिफॉल्ट यस करते हैं तो यस होता है, यस करते हैं यहाँ पर भी तो यस होता है और नो करते हैं तो नो हो जाता है। हम आपको बता दें कि जिस ग्रुप में आप media visibility को नो करते हैं सिर्फ उसी ग्रुप का यहाँ पर मीडिया जो है आपके डिवाइस में सेव नहीं होंगे, यानी कि आपके गैलरी में नहीं बताया जाएगा। या फिर अगर हम चैट के बारे में बात करें तो जिस चैट का आप media visibility नो करोगे ना, उस चैट में जितने भी इमेजेस आएंगे या फिर वीडियो वगैरह आएगा ना, वो आपके गैलरी में नहीं बताया जाएगा। तो ऐसा मत समझिएगा कि एक ग्रुप में जाकर अगर हम media visibility नो कर देती हैं तो बाकी के सभी ग्रुप हो गया या फिर सभी चैट हो गया उसमें जो है नो हो जाएगा, ठीक है ना। आप लोगों को मैनुअली करना पड़ेगा, यानी कि आप मान के चलो कि इस चैट से या फिर इस ग्रुप से जो है मीडिया आपने गैलरी में सेव करना नहीं चाहते हो, देखना नहीं चाहते हो, तो वैसी स्थिति में आप जो है वहां पर जाकर नो कर सकते हैं। तो इस वीडियो में पूरे डिटेल के साथ हमने जानकारी दे दिया है। उम्मीद करेंगे दोस्तों कि आपको यह वीडियो पसंद आया। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इसी प्रकार के वीडियो प्राप्ति के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में, हमें दीजिए इजाज़त, तब तक के लिए गुड बाय।